जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Pramod sir Varanasi में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं उत्तर प्रदेश की सीमा से लगे हुए राज्य। फ्रेंड्स, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से very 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 important topic है और यहाँ से जो है मोस्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आने वाले टाइम में लाइनअप में कई एग्जाम लगे हुए हैं, junior assistant, stenographer, Uttar Pradesh police, तो सभी के लिए यह कंपाइल वीडियो है। आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। लास्ट में आप पाएंगे उत्तर प्रदेश की सीमा से जितने भी राज्य लगे हुए हैं यह एक ही वीडियो में याद होने वाला है। और लास्ट में जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए हैं इससे इसको भी हमने क्वेश्चन लिया है। तो उत्तर प्रदेश की सीमा से कितने राज्य लगे हैं? कुल नौ राज्य हैं। कौन कौन से? हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, बिहार, हरियाणा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, झारखंड और दिल्ली। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ऐसी Trick हम लेकर आए हैं कि आपको ज़िंदगी भर नहीं भूलेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। यहाँ पर देखिए, उत्तर प्रदेश की सीमा से लगे राज्यों की संख्या अगर कुल पूछे, लगे राज्यों की संख्या कुल नौ है। अगर अन्य राज्य पूछे या यूटी अगर ऐड ऐड कर दे इसको हटाकर, तो उनके राज्यों की संख्या आठ हो जाएगी। चलिए इसको लास्ट में भी हम बात करते हैं। तो यहाँ पर हमको याद करना है उत्तर प्रदेश की सीमा से लगे राज्य। तो कौन कौन से हैं? हिमाचल प्रदेश है, राजस्थान है, बिहार, हरियाणा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, झारखंड और दिल्ली है। आपका एक यूटी है यानी केंद्र शासित प्रदेश है। कैसे इसको याद करेंगे? देखिए एक Trick है, हेमा राज बिहारी का दिल, यानी कोई बच्चा है कह रहा है हेमा राज बिहारी का दिल हरि के मध्य छत्तीस खंड में उतरा। कैसे याद करना है? कोई बच्चा है कह रहा है कि अपनी माँ से, हे माँ राज बिहारी का जो दिल है ना वो हरि के मध्य छत्तीस खंड में उतरा है, हरि के मध्य छत्तीस खंड में उतरा। आप कैसे इसको याद करेंगे? देखिए हेमा से हो जाएगा हिमाचल प्रदेश, राज से हो जाएगा राजस्थान, बिहारी से हो जाएगा बिहार और दिल से हो जाएगा दिल्ली। तो हे माँ राज बिहारी का दिल, कह रहा बच्चा ना, हे माँ राज बिहारी का दिल, तो हे माँ से हो जाएगा हिमाचल प्रदेश, राज से राजस्थान, बिहारी से बिहार और दिल से दिल्ली। तो हे माँ राज बिहारी का दिल हरि के मध्य, यानी हरि से हो जाएगा हरियाणा, मध्य से मध्य प्रदेश, छत्तीस से छत्तीसगढ़ और खंड से हमारा हो जाएगा झारखंड और उत्तरा से हो जाएगा उत्तराखंड। तो कह रहा है कि हे माँ राज बिहारी का दिल हरि के मध्य छत्तीस खंड में उतरा। तो हरि के मध्य छत्तीस खंड में उतरा, इसको कैसे याद करेंगे? हरि से हो जाएगा हरियाणा, मध्य से मध्य प्रदेश, छत्तीस से छत्तीसगढ़ और खंड से झारखंड, उत्तरा से उत्तराखंड। आशा करता हूँ आपके दिमाग में सेट हो गया होगा। एक बार इसको फिर से रिवाइज कर लेते हैं। एक बच्चा है कह रहा है कि हे माँ राज बिहारी का दिल हरि के मध्य छत्तीस खंड में उतरा। इसको दो तीन बार कहिए याद हो जाएगा। हे माँ राज बिहारी का दिल हरि के मध्य छत्तीस खंड में उतरा। हेमा से हिमाचल प्रदेश, राज से राजस्थान, बिहारी से बिहार, दिल से दिल्ली।
हरि से हरि हरियाणा हो जाएगा, मध्य से मध्य प्रदेश और छत्तीस से छत्तीसगढ़ और खंड से झारखंड, उत्तरा से उत्तराखंड। तो यहाँ पर हमें नौ जिले, नौ राज्य याद हो गए, यानी उत्तर प्रदेश से सटे हुए नौ राज्य बिल्कुल Trick के माध्यम से हमने याद कर लिया है। और यहाँ पर देखिए जो प्रीवियस क्वेश्चन पूछे गए इसको भी हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए आबकारी सिपाही परीक्षा 2016 में पूछा गया है, उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा अन्य कितने राज्यों को स्पर्श करती है? ठीक है, अन्य कितने राज्यों को स्पर्श करती है? तो यहाँ पर आठ हो जाएगा। कितने राज्यों को? अन्य आठ राज्यों को स्पर्श करती है। लेकिन अगर यहाँ पर एक शब्द और जुड़ जाए कि उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा कुल कितने राज्यों को स्पर्श करती है, अगर जोड़ दे कुल तो आपको नौ लगाना होगा। ठीक है, अगर यहाँ पर कुल ऐड कर दे तो आपको नौ लगाना पड़ेगा, लेकिन अन्य राज्य ऐड किया है तो इसकी वजह से यहाँ पर आपको याद रखना है कि यहाँ पर आठ राज्य हो जाएंगे। दूसरा क्वेश्चन देखिए 2015 में पूछा गया है, एक क्वेश्चन पूछा गया था 2016 में और एक क्वेश्चन यहाँ पूछा गया 2015 में, और भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। उत्तर प्रदेश राज्य की सीमाएं कितने राज्यों के साथ लगी हुई हैं? यहाँ पर नेशनल कैपिटल टेरिटरी को छोड़कर, ठीक है, यानी राष्ट्रीय राजधानी को छोड़कर, इसको छोड़कर कहा है तो कितने हो जाएंगे? आठ हो जाएंगे। तो यहाँ डायरेक्ट बोल दिया है कि नेशनल कैपिटल टेरिटरी को छोड़कर उत्तर प्रदेश राज्य की सीमाएं कुल कितने राज्यों से लगी हुई हैं? तो आठ राज्यों से लगी हुई हैं। और इसको हमने Trick से देख लिया। और एक साथ याद रखिएगा इसको कि अगर कुल शब्द ऐड कर दे कि उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा कुल कितने राज्यों को स्पर्श करती है तो आप नौ टिक करिएगा, इसको आप विशेष फोकस करिएगा। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स याद हो गया होगा, बहुत ही आसान Trick है। और उसके बाद यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा गलत होने के चांसेस भी रहते हैं, तो इसको हमने Trick से कवर कर दिया। तो फ्रेंड्स Trick कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर और किसी टॉपिक पर आपको Trick वीडियो चाहिए तो आप लोग एक बार कमेंट में जरूर कमेंट कर दें। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।